हेलो स्टूडेंट, आइए स्टार्ट करते हैं आज एक नई topic, coagulation of blood. Coagulation of blood. देखिए होता क्या है कि आपको कभी ना कभी तो चोट लगी ही होगी, कभी ना कभी चोट लगी होगी तो ब्लीडिंग भी हुई होगी, यानी ब्लड भी बाहर आया होगा। तो चोट लगने पे जो ब्लड बाहर आ रहा है, क्या वो कंटिन्यू बाहर आता है या कुछ समय के बाद ब्लड स्टॉप हो यानी रुक जाता है? तो हम क्या देखते हैं कि दो तीन मिनट तक क्या है ब्लड आता है, उसके बाद क्या आता है ब्लड रुक जाता है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ब्लड क्या होता है क्लॉट हो जाता है, यानी ब्लड क्या होता है जम जाता है। ब्लड क्या हो जाता है जम जाता है। या आप एन सी ई आर टी पढ़ेंगे, एन सी ई आर टी की जो फर्स्ट लाइन है उस, उसमें एक चीज़ लिखी है, जब आप अपने आप को हर्ट करते हैं, जब आप अपने आप को हर्ट करते हैं, होता नहीं है आज आजकल क्या चल रहा है कि लोग अपने हाथों को, अपने हाथों को क्या करते हैं कट करते हैं, अपने हाथों को क्या करते हैं कट करते हैं, कट करके उस पर क्या करते हैं नाम लिखते हैं। तो नाम लिखने से हमारी क्या होती है जो ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल क्या होती है रैप्चर हो जाती है, या चोट आने से भी ये क्या होती है रैप्चर हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होती है ब्लीडिंग होने लगती है, जिसकी वजह से क्या होती है ब्लीडिंग होती है। और कुछ समय के बाद ये ब्लीडिंग क्या होती है रुक जाती है। अगर किसी बंदे को पता हो ना कि नाम लिखने के नाम लिख रहा हूँ लेकिन ये ब्लड क्लॉट नहीं करेगा, तो बंदा कभी ना लिखेगा, क्योंकि कंटिन्यू ब्लीडिंग होगी, बंदे के बंदा क्या होगा निपट जाएगा। एक नाम लिखने के चक्कर में क्या होगा निपट जाएगा। लेकिन चूँकि बंदे को पता है कि कोई बात नहीं, थोड़ा सा ब्लड जाएगा, सामने वाला इंप्रेस भी हो जाएगा, और अभी ये दो तीन मिनट में क्या हो जाएगा ब्लड आना भी बंद हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे थक्का जम जाएगा। अब ये जो क्लॉटिंग हो रही है, ब्लड की क्लॉटिंग हो रही है, एक्चुअल में ये हो क्यों रही है? तो क्या होता क्या है कि मान लीजिए ये हमारी क्या ब्लड वेसल है, ये क्या ब्लड वेसल है, इसके अंदर क्या है ये ब्लड है, ये क्या है ब्लड है, ये क्या है ब्लड है। ब्लड में क्या होती है platelets भी होती हैं, ब्लड में क्या होती हैं platelets भी होती हैं। मान लो हमने क्या किया कट करके यहाँ पे नाम लिखा, तो यहाँ पे ये कि ब्लड वेसल क्या हुई रैप्चर हुई, जहाँ से क्या होगा ब्लीडिंग होने लगेगी। तो कह रहा होता क्या है कि जैसे ही हमें चोट आती है, यानी हमारे ब्लड वेसल जैसे ही रैप्चर होती है, हमारी जो platelets होती हैं, हमारी जो हमारी जो platelets होती हैं, platelets क्या होती हैं एक्टिवेट हो जाती हैं। platelets क्या होती हैं एक्टिवेट हो जाती हैं। एक्टिवेट करके, एक्टिवेट होने के बाद ये क्या करती हैं रिलीज़ करती हैं, रिलीज़ करती हैं thrombokinase. किसे रिलीज़ करती हैं thrombokinase को क्या करती हैं रिलीज़ करती हैं, thrombokinase को रिलीज़ करती हैं। thrombokinase के साथ साथ ये क्या करती हैं फैक्टर भी रिलीज़ करती हैं। किसको फैक्टर को भी रिलीज़ करती हैं। अब फैक्टर क्या होता है बस इतना समझ जाओ, कोई ऐसी चीज़ रिलीज़ करती हैं जो ब्लड को क्लॉट करने में हेल्प करता है, यानी फैक्टर ये क्या करती है फैक्टर रिलीज़ करती हैं जो क्या करता है हेल्प करता है इन blood clotting, जो किसमें हेल्प करता है ब्लड blood clotting में, blood clotting में क्या करता है हेल्प करता है। यानी कि platelets एक्टिवेट करके फैक्टर रिलीज़ करती हैं और साथ ही साथ ये क्या करती हैं thrombokinase को रिलीज़ करती हैं। अब ये जो thrombokinase होता है ये क्या करता है कि हमारे हमारे प्लाज्मा में, हमारे प्लाज्मा में प्रेजेंट एक सब्सटेंस होता है जिसे हम क्या कहते हैं prothrombin. क्या कहते हैं prothrombin, prothrombin. Prothrombin क्या होता है इनएक्टिव फॉर्म में होता है। कैसे होता है इनएक्टिव फॉर्म में होता है। कहाँ पे पाया जाता है? प्लाज्मा में पाया जाता है। कहाँ पे? प्लाज्मा में। तो कह रहा है कि जो thrombin platelets ने क्या किया, थ्रोम्बी thrombokinase को रिलीज़ किया। thrombokinase क्या करती है, हमारे प्लाज्मा में प्रेजेंट इनएक्टिव prothrombin के ऊपर एक्ट करता है और इसे क्या करता है, एक्टिवेट कर देता है। किसमें? thrombin में। किसमें एक्टिवेट करता है? thrombin, thrombin में क्या करता है, एक्टिवेट कर देता है। अभी thrombin में एक्टिवेट करने के बाद होता क्या है कि जो हमारा thrombin होता है ये हमारे, ये हमारे ब्लड में प्रेजेंट फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनो, फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन के ऊपर काम करता है। ये किसके ऊपर काम करता है? फाइब्रिनोजन के ऊपर काम करता है। फाइब्रिनोजन कैसा होता है? इनएक्टिव होता है। कैसा होता है? इनएक्टिव होता है। तो thrombin क्या करता है? फाइब्रिनोजन को एक्टिवेट करता है और एक्टिवेट करता है और इससे क्या बनाता है? फाइब्रिन। क्या बनता है? फाइब्रिन बनता है। अब फाइब्रिन जो है ये क्या होता है? थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, थ्रेड, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, यानी धागे की तरह स्ट्रक्चर होता है, लंबा लंबा स्ट्रक्चर होता है। तो कह रहा है ये फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन क्या हो रहा है तुम्हारा फाइब्रिन में कन्वर्ट हो गया। अब कह रहा है जहाँ पे हमें चोट लगी होती है, यानी जहाँ से लीकेज होती है, वहाँ पे ये फाइब्रिन जाके क्या करता है, एक नेटवर्क बना देता है। ये क्या करता है, वहाँ पर नेटवर्क बना देता है। जैसे मानिए ये क्या है, ये ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ से लीकेज हो रहा है, यहाँ से क्या हो रहा है, लीकेज हो रहा है। तो <clears throat> यहाँ पे क्या हो रहा है, लीकेज हो रहा है। तो ये, ये जो हमारी फाइब्रिन है, ये फाइब्रिन यहाँ पर जाके क्या करेगी, बहुत सारे ऐसे फाइब्रिन जाके क्या करेंगे, पूरा एक नेटवर्क बना देंगे। एक क्या करेंगे, पूरा यहाँ पर नेटवर्क यानी जाल बना देंगे। अब इसी जाल के अंदर क्या होगा, जो हमारे dead and damage formed element होंगे, यानी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, platelets, यानी जो भी फॉर्म्ड एलिमेंट होते हैं, जो डेड एंड डैमेज होंगे, वो क्या होंगे, जाके इसी, इसी नेटवर्क में क्या हो जाएंगे, ट्रैप होंगे। क्या हो जाएंगे, ट्रैप हो जाएंगे, यानी फंस जाएंगे। जिसकी वजह से ये, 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 ये जो रास्ता था, ये जो रास्ता था जहाँ से ब्लड लीक कर रहा था, क्योंकि ये क्या होता है, बंद हो जाता है और हम, आ, ये क्या होता है, बंद हो जाता है और <clears throat> हमारा ब्लड, हमारा ब्लड क्या होगा, क्लॉट हो गया, यानी जम गया। कह रहा है कि जहाँ पे चोट लगी होती है, जहाँ पे चोट लगी होती है वहाँ पे हम क्या देखते हैं, reddish brown, reddish brown colour का क्या होता है, रेडिश ब्राउन कलर का क्या होता है, थक्का जमा होता है। क्या होता है, थक्का जमा होता है। कह रहा है उसे हम क्या कहते हैं, क्लॉट कहते हैं। क्या कहते हैं, क्लॉट कहते हैं। क्या कहते हैं, क्लॉट कहते हैं। कह रहा है क्लॉट का फॉर्मेशन किससे हुआ, क्लॉट का फॉर्मेशन यानी इसी को हम क्या कह रहे हैं, क्लॉट कह रहे हैं। तो क्लॉट का फॉर्मेशन किससे हुआ है, फाइब्रिन, फाइब्रिन यानी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर फाइब्रिन और इस, ए, और इसमें ट्रैप फॉर्म्ड एलिमेंट से क्या होता है, क्लॉट का फॉर्मेशन होता है। कह रहा है इसी के साथ साथ blood clotting में कैल्शियम, कैल्शियम का भी एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैल्शियम का भी एक क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है blood clotting में, क्योंकि platelets जो ये फैक्टर, ये जो फैक्टर को रिलीज़ कर रही है, ये फैक्टर इनएक्टिव फॉर्म में रिलीज़ होते हैं। ये कैल्शियम क्या करता है, उन्हें एक्टिवेट करता है, जिसकी वजह से हमारा ब्लड और जल्दी, और जल्दी क्या होती है, ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है। ओके, आइए इसके बाद स्टार्ट करते हैं, इसके बाद स्टार्ट करते हैं lymph. lymph, lymph को हम क्या कहते हैं, टिश्यू। lymph को हम क्या कहते हैं, टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। lymph को हम क्या कहते हैं, टिश्यू फ्लूइड कहते हैं।
कह रहा होता क्या, मान लीजिए ये हमारा एक टिश्यू है, ये क्या है, एक टिश्यू है। टिश्यू किससे मिलकर बना होता है, टिश्यू किससे मिलकर बना होता है, सेल से मिलकर बना होता है। यानी सेल सेल सेल, ये सारी सेल मिलकर क्या करें, टिश्यू बना रही हैं। अब ये सेल है तो सेल को क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए और भी इसेंशियल सब्सटेंस चाहिए। और जो कुछ भी हार्मफुल जैसे कार्बन डाइऑक्साइड या जो कुछ भी हार्मफुल सब्सटेंस का फॉर्मेशन करता है उसे इसे यहाँ से रिमूव भी करना होता है। तो कह रहा होता क्या कि मान लो यहाँ से एक कैपिलरी आ रही है, क्या है, एक कैपिलरी आ रही है। अब ये कैपिलरी, कैपिलरी आ रही है, कैपिलरी में क्या होगा, ब्लड होगा। कह रहा है ये कहाँ पे जाएगी, अब ये कहाँ पे जाएगी, इसके अंदर यानी टिश्यू के अंदर जाएगी, यानी सेल के पास जाएगी। तो कह रहा है जब ये सेल के पास जाती है, ये जब सेल के पास जाती है तो होता क्या है कि यहाँ पे क्या ब्लड है, ब्लड है तो इसके अंदर क्या होगा, वाटर भी होगा, क्या होगा, वाटर भी होगा। और water soluble, water soluble small, small substance भी होंगे, यानी यहाँ पे बहुत कुछ होता है ब्लड के अंदर, तो उसमें से बहुत चीज़ें ऐसी होंगी जो बहुत ही स्मॉल होंगी और जो क्या होंगी, वाटर में सॉल्युबल होंगी। तो कह रहा है कि वाटर सॉल्युबल स्मॉल सब्सटेंस क्या होते हैं, इस ब्लड वेसल से, ब्लड वेसल से, ब्लड वेसल से क्या होती हैं, बाहर निकल जाती हैं। ब्लड वेसल से क्या करती हैं, बाहर निकल जाती हैं और निकल के जाती कहाँ हैं, जो सेल के बीच में स्पेस होता है वहाँ पर चली जाती हैं। जैसे मान लीजिए ये सेल है, ये क्या है, सेल है, ये क्या है, सेल के बीच में स्पेस है। तब ये आया ब्लड, ब्लड आ रहा है, आ रहा है। तो कह रहा होता क्या है, यहाँ से ब्लड क्या करेगा, ब्लड और इसमें स्मॉल, स्मॉल सॉल्युबल सब्सटेंस क्या होते हैं, ब्लड से निकल कर इस स्पेस में आ जाते हैं, इस स्पेस में आ जाते हैं, यानी कि जो सेल के बीच स्पेस होता है उस स्पेस में आ जाते हैं। कह रहा है अब इस फ्लूइड को हम क्या कहेंगे, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहेंगे। क्या कहेंगे, इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहते हैं हम इसे। क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहते हैं। कह रहा है कि ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो होता है, अब ब्लड और ब्लड और सेल के बीच जो भी, जो कुछ भी एक्सचेंज होना होगा वो सब किसके थ्रू होगा, इसी इंटरस्टिशियल फ्लूइड के थ्रू होगा। यानी कि <clears throat> यानी कि ये क्या है, सेल है, ये क्या है, सेल है, सेल है, सेल है। यहाँ पे क्या है, ये लिक्विड, लिक्विड आ गया, जिसे हम क्या करें, इंटरस्टिशियल फ्लूइड कह रहे हैं। अब यहाँ से ये, अब मान लो अगर इस यहाँ से ब्लड से, ब्लड से इस सेल के पास कुछ जाना होगा, अगर यहाँ से ब्लड से सेल के पास कुछ जाना होगा तो ये, आ, ये ब्लड क्या करेगा, यानी ये, ये यहाँ, यहाँ पे जो ब्लड है वो क्या करेगा, उसे यहाँ पर निकाल देगा। यानी मान लो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को यहाँ पे क्या किया, निकाल दिया। अब ऑक्सीजन यहाँ इंटरस्टिशियल फ्लूइड से कहाँ पे चला जाएगा, सेल में चला जाएगा। और सेल जो कार्बन डाइऑक्साइड वो कहाँ पे नहीं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में निकालेगी, और इंटरस्टिशियल फ्लूइड से ये कहाँ जाएगा, ब्लड के अंदर आ जाएगा। यानी कि जो कुछ भी ब्लड और सेल के बीच एक्सचेंज होना होता है वो किसके थ्रू होता है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड के थ्रू होता है। अब कह रहा है उसके बाद क्या होगा कि ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड के थ्रू क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। फिर कह रहा है कहीं यहाँ पे एक पूरा नेटवर्क होता है, यानी एक क्या होता है, पूरा नेटवर्क होता है, जिसे हम कहते हैं लिम्फेटिक सिस्टम। क्या कहते हैं हम, लिम्फेटिक सिस्टम कहते हैं।
लिम्फेटिक, लिम्फेटिक सिस्टम कहते हैं। कह रहा है अब लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है, <laughs> नेटवर्क होता है पूरा, क्या होता है ऐसे पूरा क्या होता है, नेटवर्क होता है। कह रहे ये लिम्फेटिक सिस्टम क्या करते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड को क्या करते हैं, अपने अंदर खींच लेते हैं। इंटरस्टिशियल फ्लूइड को क्या करते हैं, अपने अंदर खींच लेते हैं। और अपने अंदर खींचने के बाद क्या करते हैं, अपने अंदर खींचने के बाद क्या करते हैं, उसे मेन वेन के अंदर क्या करते हैं, डाल देते हैं। मेन वेन के अंदर क्या करते हैं, डाल देते हैं। तो अब इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर, इंटर, सॉरी, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर हमने हमने किसे किसे खींच लिया, इंटरस्टिशियल फ्लूइड को खींच लिया। और इसी को हम क्या कहते हैं, lymph कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, lymph कहते हैं। यानी इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल फ्लूइड को हमने कहाँ खींचा, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर खींच लिया। और लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर के फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, lymph कहते हैं। कह रहा होता क्या है, जो हमारा ये, ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है, अगर इंटरस्टिशियल फ्लूइड की बात करें या प्लाज्मा की बात करें या प्लाज्मा की बात करें, दोनों में मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, सेम होता है। यानी जित-, जैसा मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन इंटरस्टिशियल फ्लूइड का होता है, जि-, जितना एन ए इसमें होगा, जितना सी एल माइनस इसमें होगा, उतना ही क्या होगा प्लाज्मा के अंदर भी होगा। यानी दोनों का मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, सेम होता है। मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, सेम होता है। <clears throat> मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, सेम है। उसके बाद ये हमारा क्या लिम्फेटिक सिस्टम, ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड को कहाँ खींचा गया, लिम्फेटिक सिस्टम, जिसे हम क्या कह रहे हैं, lymph कह रहे हैं। जरा कह रहा है lymph क्या करता है, lymph क्या करता है, lymph क्या होता है, ये कलरलेस होता है। ये क्या होता है, कलर, कलरलेस होता है। ये कैसा फ्लूइड होता है, कलरलेस फ्लूइड होता है। कह रहा है इसी के साथ साथ lymph क्या करता है, कैरियर की तरह भी काम करता है। lymph कैसे काम करता है, कैरियर की तरह भी काम करता है, कैरियर की तरह भी काम करता है। यानी ये कुछ, कुछ न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स एंड हार्मोन को क्या करता है, कैरी करता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है। ये कैसे काम करता है, lymph कैसे काम करता है, कैरियर की तरह भी काम करता है। lymph के पास क्या होती है, स्पेशल लिम्फोसाइट होती है। क्या होती है, स्पेशल लिम्फो, लिम्फोसाइट होती है। स्पेशल क्या होती है, लिम्फोसाइट होती है। lymph के पास क्या होती है, स्पेशल लिम्फोसाइट होती है, जिसकी वजह से lymph जो होता है हमारे इम्यून रिस्पॉन्स में भी ये कंट्रीब्यूशन इसका होता है। यानी जो हमारा इम्यून, इम्यून रिस्पॉन्स होता है, इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स जो है, उसमें भी क्या होता है, lymph का कंट्रीब्यूशन होता है। इसी के साथ साथ जो हमारी इंटेस्टाइन होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होती है, विलई पाई जाती है। तो कह रहा है कि जो वहाँ पर विलई होती है, यानी जो इंटेस्टाइनल विलई होती है, इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल विलई, कह रहा है जो इंटेस्टाइनल विलई में जो lymph पाया जाता है, इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल विलई में जो lymph होता है, lymph होता है, कह रहा है ये lymph इंटेस्टाइनल विलई वाला जो lymph होता है, ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है किसको, फैट को, फैट को एब्जॉर्ब करता है। ये किसको एब्जॉर्ब करता है, फैट को एब्जॉर्ब करता है। ओके, आई होप आपको इतना समझ में आ रहा होगा। देखिए ज़्यादा टफ नहीं है, काफ़ी आसान है। हो गया रहा है, lymph टिश्यू फ्लूइड कह रहे हैं, lymph टिश्यू फ्लूइड कह रहे हैं, टिश्यू यहाँ पे ब्लड, सॉरी कैपिलरी आ रही है ब्लड लेके। अब ये क्या कर रही है, टिश्यू टिश्यू के अंदर जा रही है, टिश्यू में क्या सेल है, तो वहाँ पे क्या होता है, सेल के बीच स्पेस होता है, जहाँ से जहाँ जहाँ पे क्या होता है कि ये जो हमारा ब्लड है, ब्लड से वाटर और इसमें small substance soluble substance remove होकर बाहर आ जाते हैं, आउट हो आउट होकर बाहर आ जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड करने लगते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड करने लगते हैं। इंटरस्टिशियल फ्लूइड और प्लाज्मा दोनों का मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, सेम होता है। अब इंटरस्टिशियल फ्लूइड को क्या किया जाता है, एक सिस्टम के थ्रू, एक एक नेटवर्क के थ्रू ड्रॉ कर लिया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम कहते हैं। लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर इंटरस्टिशियल फ्लूइड के आने के बाद हम इसे क्या कहते हैं, lymph कहते हैं। lymph क्या होता है, कलरलेस होता है। ये कैरियर की तरह भी काम करता है, यानी नाइट्रोजन सॉरी न्यूट्रिएंट्स और कुछ हाइड्रोजन को ये क्या करता है, एक जगह से दूसरी जगह कैरी करता है। lymph के अंदर स्पेशल लिम्फोसाइट होती हैं, इसलिए हमारे इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स में भी हेल्प करते हैं। <clears throat> जो इंटेस्टाइनल इंटेस्टाइनल विलाई के अंदर जो lymph होता है वो क्या करता है, फैट को एब्जॉर्ब करता है। ओके, मिलते हैं इसके बाद सर्कुलेटरी पाथवे पे।